DILIP MANDAL ने बताया सपा बसपा में कौन है बेहतर, किया बड़ा खुलासा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूँ पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal। लोकसभा 2024 का चुनाव सर पर है। तमाम राजनीतिक पार्टियाँ अपनी चुनावी दांवपेच को लेकर सियासी मैदान में है और इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों पर पूरे देश की निगाह है कि आखिर इन 80 लोकसभा की सीटों पर क्या होगा, कौन अपनी मजबूत दावेदारी पेश करेगा, क्या बीजेपी के माध्यम से किए गए तमाम 400 से अधिक सीटें जीतने का जो दावा किया जा रहा है वो कितना कारगर साबित होगा। और बड़ी टक्कर देने की बात अगर उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा की सीटों पर है तो सपा और बसपा किस तरीके से अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेगी। और ऐसे में अब देखना दिलचस्प है कि इस पूरे के पूरे मसले पर क्या कुछ इतिहास और वर्तमान और भविष्य को लेकर राजनीतिक जो तस्वीरें है वो बदलते हुए नजर आ रही है। शुरुआत करेंगे इतिहास से। इतिहास से शुरुआत करते हुए एक ट्वीट सोशल मीडिया पर बड़े ही जमकर वायरल हो रहा है। वो ट्वीट है बहुजन समाज के वरिष्ठ पत्रकार DILIP MANDAL इनका। DILIP MANDAL ने एक ऐसा खुलासा कर दिया जहाँ से आप समझ पाएँगे कि आखिर इतिहास में तमाम तरीके से बीजेपी ने सत्ता को काबिज करने का जो काम, जो करिश्मा आखिर करके दिखाया, उसके पीछे की वास्तविकता और उसके पीछे का जो जमीन स्तर पर जो उपजाऊ जमीन को बनाने का काम किसके तौर पर किया गया, किसने इस तमाम जमीन को बनाने का काम किया है। इसके साथ साथ DILIP MANDAL ने जो कुछ कहा वो तमाम चीजों के सबसे पहले आपको मैं रूबरू करवाना चाहूँगा, जिसके कारण आप अनुमान लगा पाएँगे कि सही मायने में अगर बात करेंगे उत्तर प्रदेश की या फिर पूरे देश की तो सपा बसपा में आखिर बेहतर कौन है, जो बात DILIP MANDAL इनके जरिए की गई है। तो आप कल्पना नहीं करेंगे, सोचने समझने के लिए मजबूर हो जाएँगे कि आखिर जो बात DILIP MANDAL इनके जरिए की गई है वो वास्तविकता के आधार पर कितनी ज्यादा कारगर साबित हो रही है, उसके पीछे की आखिर सच्चाई क्या है। तो DILIP MANDAL यहाँ पर साफ लिखते हैं कि BSP ने 2007 में यूपी में विधानसभा चुनाव जीता, सरकार बनाई। दो साल बाद 2009 में लोकसभा चुनाव हुए, बीजेपी को यूपी में सिर्फ 10 जगह जीत मिली। इसके साथ साथ आगे लिख रहे DILIP MANDAL की SAMAJWADI PARTY ने 2012 में यूपी में विधानसभा चुनाव जीता, दो साल सरकार चलाई। 2014 में लोकसभा चुनाव हुए और बीजेपी यूपी से लोकसभा का की तिहत्तर मतलब कि 73 सीटें ले आई। केंद्र में मोदी सरकार यूपी के रास्ते से आई। अब तक इस बारे में बहुत कम चर्चा हुई है कि उन दो साल में SAMAJWADI PARTY ने ऐसा क्या कर दिया कि यूपी में बीजेपी की लहर आ गई? क्या आप जानना चाहोगे कि क्या हुआ था? इस सवाल यहाँ पर DILIP MANDAL ने किया है और सिर्फ ये सवाल नहीं तो कई सवालों को यहाँ पर DILIP MANDAL ने जन्म दिया है। जिस तरीके से आप समझ पाएंगे कि शुरुआती दौर पर DILIP MANDAL ने उस बात को दोहराया है जिस बात को तमाम राजनीतिक विश्लेषक, बहुजन विचारक समय के मुताबिक दोहराने का काम कर रहे हैं और वास्तविकता के आधार पर आज इस बात को लेकर चर्चा करना, बातचीत करना ये समय की मांग है। DILIP MANDAL कह रहे हैं कि BSP ने 2007 में जिस तरीके से विधानसभा का चुनाव उत्तर प्रदेश में जीता, इतना ही नहीं सरकार बनाई, और जब 2009 में लोकसभा का चुनाव होता है तो वहां पर राजनीतिक तस्वीरें उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से बदल जाती है। बीजेपी यूपी में सिर्फ 10 सीट जीत को जीत मिल पाई है। बीजेपी को उत्तर प्रदेश में सिर्फ 10 सीट पर ही जीत मिल पाई जब BSP ने 2007 में अपनी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। लेकिन मसला पूरा बदल जाता है कब? जब बहुजन समाज पार्टी के बाद SAMAJWADI PARTY 2012 में उत्तर प्रदेश में अपनी सरकार बनाती है। तब सरकार बनाने के बाद में सरकार चलाई जाती है। तब 2014 में लोकसभा का जो चुनाव आता है, मोदी लहर की बात की जाती है, लेकिन ऐसे में यूपी में जो तस्वीर देखी गई उसकी कोई उम्मीद नहीं लगा जा, लगाया जा सक रहा था, लेकिन तस्वीरें निकल कर आती है। तकरीबन तिहत्तर सीटें, 73 सीटें जिस तरीके से बीजेपी जीत कर लाती है और केंद्र में मोदी की सरकार बन जाती है। तो बात यहाँ पर DILIP MANDAL के जरिए की गई है कि मोदी ने सरकार बनाई है वो उत्तर प्रदेश के रास्ते। जब बहुजन समाज पार्टी का शासनकाल था तो बीजेपी को कहीं ना कहीं कमजोर करने का काम बहुजन समाज पार्टी के जरिए हुआ, लेकिन जब यूपी में SAMAJWADI PARTY सरकार बनाती है तो दो साल में एक ऐसा करिश्मा हो जाता है जिसके कारण जो बीजेपी कहने की 10 सीटों में सिमट चुकी थी वो 73 तिहत्तर सीटों में तब्दील हो जाती है। ऐसा जो हुआ है, जो इतिहास में जो तस्वीरें निकल कर आई है, इसको लेकर कहने के बातचीत चर्चा होते हुए नहीं नजर आती। लेकिन समय के मुताबिक अब जो सवाल DILIP MANDAL के जरिए उठाया गया है वो सवाल को भी आप समझ लीजिए। क्या आप जानना चाहोगे कि क्या हुआ था? तो आगे DILIP MANDAL लिख रहे हैं कि BSP के शासनकाल में बीजेपी का ग्रोथ नहीं हो सका और सपा के शासन में हो गया, और भारत के इतिहास में पहली बार केंद्र में बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बन गई। इसमें यूपी से मिली तिहत्तर सीटों की सबसे बड़ी भूमिका है।
तो जिस तरीके से शुरुआती दौर पर DILIP MANDAL ने कहा कि यूपी का जो रास्ता दिल्ली होते हुए गया और कहीं ना कहीं SAMAJWADI PARTY ने के सरकार बनाने के बाद दो साल के बाद में उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं बीजेपी अपनी जमीन इतनी मजबूत कर पाई जिसके कारण वो तिहत्तर सीटों तक पहुंच गई और BSP के शासनकाल में बीजेपी का ग्रोथ नहीं हो सका, ये बात कही गई है। और सपा के शासनकाल में ये हो जाता है। भारत के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जहां बीजेपी ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। ये सिर्फ और सिर्फ संभव हो पाया है उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से SAMAJWADI PARTY ने अपने दो साल का कार्यकाल शासनकाल चलाया और इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश की जो तिहत्तर सीटों पर बड़ी भूमिका बीजेपी ने यहाँ पर साबित कर पाई है, उसकी भूमिका कहीं ना कहीं मोदी को प्रधानमंत्री बनने के लिए सबसे ज्यादा मजबूती दे पाई। तो ये तमाम चीजें और इसके पीछे का जो वास्तविकता है, इतिहास है, जो DILIP MANDAL ने यहाँ पर बड़ा खुलासा करने का काम किया है, इससे आप क्या समझ पा रहे हैं? इससे आप निश्चित रूप से समझने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि किस तरीके से जब सत्ता की गद्दी के पास करीब जब बहुजन समाज पार्टी आती है तो खास तौर पर इसका पूरा का पूरा असर ये कांग्रेस और साथ-साथ बीजेपी को झेलना पड़ता है। और जब लेकिन यूपी में या फिर तमाम तरीके की देश की बात करेंगे, खासतौर पर उत्तर प्रदेश की, तो SAMAJWADI PARTY सत्ता के करीब जब आने की कोशिश करती है तो कहीं ना कहीं उसका फायदा बीजेपी को साफ तरीके से देखने को मिलता है। तो ऐसे में बड़ी बात यह है कि SAMAJWADI PARTY के साथ जो वोट बैंक उसके साथ जुड़ा हुआ है, वो वोट बैंक ही कहीं ना कहीं बीजेपी का वोट बैंक खासतौर पर देखने को मिलता है, क्योंकि यादव समाज का जो वोट है वो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जिस तरीके से जो धार्मिक मुद्दों को बढ़ाने का काम या धार्मिक मुद्दों के आधार पर राजनीति करने का काम किया जाता है, उसके गिरफ्त में आ जाता है। और कहीं ना कहीं धार्मिक के आधार पर ध्रुवीकरण की बात की जाए तो इसके लिए SAMAJWADI PARTY का जो यादव वोटर है वो इस ध्रुवीकरण का शिकार हो जाता है। और वो समझता है कि बहुजन समाज पार्टी नहीं, SAMAJWADI PARTY नहीं, तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी उसके लिए सबसे बेहतरीन विकल्प है। इसके साथ साथ जो वोट बैंक है वो SAMAJWADI PARTY से खिसक कर वो बीजेपी में चला जाता है, जिस वोट बैंक के बदौलत तकरीबन पंचानवे प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत के आसपास जो वोट बैंक अब SAMAJWADI PARTY का मुस्लिम समाज के साथ में बरकरार था, अब वो तमाम SAMAJWADI PARTY के akhileshyadav के ऐतिहासिक गलतियों के चलते अब वर्तमान स्थिति में उससे छिटकता हुआ नजर आता है। जो सिलसिला शुरू हुआ था 2022 से 2022 में जिस तरीके से जो भागीदारी SAMAJWADI PARTY ने मुस्लिम समाज को नहीं दिया, तब से नाराजगी शुरू हो जाती है। मेयर का चुनाव होता है, वो भागीदारी भी मुस्लिम समाज को अखिलेश यादव के जरिए नहीं दी जाती। इतना ही नहीं तो पीडीए के नारे को लाने का काम अखिलेश यादव करते हैं, जहां पर वो पीडीए मतलब पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक की बात करते हैं। मुस्लिम समाज के बदौलत जिस तरीके से अपनी राजनीति को करने का काम किया, जो तमाम तरीके से सत्ता को हासिल करने का काम किया, लेकिन जिन लोगों के बदौलत, जिस समाज के बदौलत उन्होंने करके दिखाया, उसको ही उन्होंने नजरअंदाज किया, जिसके कारण मुस्लिम समाज में लगातार कहने के एक खफा वाला माहौल है कि विरोधाभास वाला माहौल है। नतीजे देखे गए राज्यसभा का जो चुनाव हाल ही में हुआ, तमाम 111 विधायक SAMAJWADI PARTY के पास में, उसके बावजूद भी एक ऐसा मुस्लिम कहने की नॉमिनेशन के लिए जो नेता SAMAJWADI PARTY से अखिलेश यादव को नजर नहीं आया। उसके बाद में इस बात को लेकर भी कहीं ना कहीं SAMAJWADI PARTY के मुस्लिम नेताओं में बड़े पैमाने पर नाराजगी है और वो नाराजगी साफ तौर पर नजर आ रही है। अब मसला ये बन चुका है कि SAMAJWADI PARTY के लिए अपने पार्टी को बचाना, अपनी बिखरी हुई पार्टी को समेटना ही अब कहीं ना कहीं बड़ा सवाल बना हुआ है, जिसको लेकर लगातार अखिलेश यादव की जो परेशानियां हैं वो मुश्किल है बढ़ते हुए नजर आ रही है। SAMAJWADI PARTY में तमाम जो बड़े नेता है वो इस्तीफे पे इस्तीफे देते हुए नजर आ रहे हैं और जो इस्तीफों की झड़ी लग चुकी है, इससे अखिलेश यादव की लगातार मुश्किलें बढ़ी हुई है। अब सबसे बड़ी बात है कि उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा की सीटों पर जहां पर अखिलेश यादव की SAMAJWADI PARTY कहने कहीं अपने आप में भी अब काबिल नजर नहीं आ रही है, ऐसे में बहुजन समाज पार्टी को लेकर मुस्लिम समाज और दलित समाज की जो उम्मीद है वो समय के मुताबिक बढ़ते हुए नजर आ रही है और बड़ा रुख जो मुस्लिम समाज का है वो बहुजन समाज पार्टी के खेमे में जा रहा है। मतलब कारगर साबित ये यही पूरी बातों का लब्बे लुबाब है कि बहुजन समाज पार्टी ही जिस तरीके से इतिहास में बीजेपी को रोकने के लिए बड़े मजबूत साबित हुई है और आज वर्तमान स्थिति में भी वही कहने के नजारे देखे जा रहे हैं। ऐसे में अब लोकसभा 2024 के चुनाव के परिणाम ही निर्धारित करेंगे कि आखिर बीजेपी को रोकने के लिए कौन किस तरीके से अपनी मजबूत दावेदारी पेश कर पाएगा। इस पूरी की पूरी बातचीत को लेकर और DILIP MANDAL के जरिए तमाम जो खुलासे किए गए हैं, इसको लेकर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे nationalchaupal के साथ, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम।